ये है ब्रंदावन के पास इस्थित विशाल अक्षेबट वही अक्षेबट जो प्रियाग राज में विराजित है अब ये प्रशन उठता है कि प्रियाग राज का वहे प्रसिद अक्षेबट यहां ब्रंदावन के पास कैसी है तो आपको बता दें कि भगवान श्री कृष् धर्ती के समस्त तीर्थों को इस ब्रिज 84 को समें आवहान करके प्रगट किया है इसी क्रम में प्रियाग राज के पुन्नेकारी अक्षेवट को यहां स्री यमना जी के तट पर काजरोट गाउं में प्रगट किया गया है जो इतना प्राचीन अलोकिक वे विशाल है कि इसकी विशाल जटाएं डालियों से नीचे लटक कर उन्हें धर्ती में समाहित हो गई है अर्थात जटाएं बढ़ती बढ़ती उन्हें भूमी में गढ़कर एक और इस अक्षेवट की प्राचीनता को इंगित करती हैं तो दूसरी और अक्षेवट के अक्षे अर्थात जिसका कभी ख्षे या नाश नहीं हो उसको भी प्रत्पादित कर रही है ऐसा विशाल वे प्राचीन अक्षेवट जिसको स्वैम स्रीकृष्ण ने ब्रज में प्रकट किया है ये अत्यंत दुरलव वे दर्शनिये है आज भी ऐसी मानिता है कि जो भी भक्त श्रद्धालू इस विशाल अक्षेवट की चार परिक्रमा करके इसको भाव से प्रणाम करता है उसके सभी मनुरत पूर्ण होते हैं आज भी भारी संख्या में श्रद्धालू इस अक्षेवट के दर्शन करने वे प्रदक्षना करने के लिए आते हैं पास में ही गोप तलाई इस्थित हैं यहां वालकृष्ण के काजल लगाने की लीला हुई है अतेज गाउं का नाम काजरोट गाउं पड़ा है पास में श्री सीताराम जी का मंदर है यह इस्थल ब्रंदावन के पास विहार वन से दो किलो मीटर दूर यमना जी के किनारे अत्यंत शांत बातावरण में इस्थित हैं आप यहां के दर्शन करने अवश्य पतारें जैशी लिश्ट इनमें चाहता है यह इस्थ को जाना है आप आप नहीं जा सकते हैं कि लालाम कभी दर्शन नहीं करेंगे वाने करेंगे कैसे करेंगे तब यह दो भूमान में ल्टो आप इस्थी ने इस जीवताओं को आवान किया तो प्रायराजी ने बढ़ बरिश्य के ही प्रियाग्राज में जो बटवरक्षेव होई है यह तो नहीं यहां के दर्शन दिया वाने प्रायराज जी ने वाने कहुए नाकों करोड़ों में संतर भक्ता आते हैं तो हमें जहां जाने का आप द्रेज चौराशी को उसके राजा होगे और अख्या वट के नाम से जाने ज आए लगभाई जी ने राम लक्षमन जान की इनके द्र्शन कराए है और त्रेता योग की लीला को यहां द्र्शन कराए है यह काचरोट गाहों है और यह शी यह नम से ञाना प्रेश का फिर्वाटेंगी और कोई सरोबर भी है इसे लोग तलाइगी नाम से दाना जाता है इस लीजे है बराबर में है यह डिर्फन है और अधर्वर्च ओबरेश महाराध है इस और तपबन कहाँ पूबन यहां से आप पीछे में होगे कर्चानाफ पाफ़ा जाता है ज